गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका यूनिक एजुकेशन के ऑनलाइन चैनल पर। आज ये जो सामान्य ज्ञान का वीडियो अपलोड हो रहा है ये है यूपीपी और जो जेल वार्डर का पेपर होने वाला है उसके लिए ये सामान्य ज्ञान है। तो ध्यान रखिएगा, अगर आपका ये फॉर्म पड़ा हुआ यूपीपी का या फिर जेल वार्डर का, तो ये सामान्य ज्ञान आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। इसके पहले भी दो वीडियो अपलोड हो चुके हैं, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में आप यूपीपी का प्लेलिस्ट खोलकर देख सकते हैं। और इसी में ये तीसरा है, ये तीसरा है, इसके पहले दो अपलोड कर दिए गए हैं, तो आप तीसरा टेस्ट आप लगाइए। कोशिश करिए कि सैंतीस क्वेश्चन है, एक मिनट, सैंतीस क्वेश्चन का सेट है। कोशिश करिए कि बीस से पच्चीस के बीच में या फिर पच्चीस से तीस के बीच में सही हो। अगर इतना सही हो रहा है तो आपका सामान्य ज्ञान की तैयारी काफ़ी अच्छी है। तो चलिए देख लेते हैं और पूरी ईमानदारी से टेस्ट दीजिए और कोशिश करिए ढेर सारा सही हो। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। आर्थिक विकास आमतौर पर, यहाँ पर खाली स्थान है, के साथ युग्मित होता है। कह रहा है कि आर्थिक विकास आमतौर पर किसके साथ युग्मित होता है? अवस्फीति, मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति जनित मंदी, अति मुद्रास्फीति। सोचिए किसके साथ युग्मित होता है, किसके साथ जुड़ता है, किसके साथ कल्पित किया जाता है। कहने का मतलब ये है। चलिए आपको ऐसे बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन दूसरा सही है, मुद्रा अब मुद्रा स्फीति। दरअसल मुद्रा स्फीति वह स्थिति होती है जब मार्केट में मुद्रा के दाम कम हो जाते हैं, मुद्रा की वैल्यू घट जाती है। वैल्यू घट कब जाएगी? जब मार्केट में ज़रूरत से ज़्यादा पैसा उपलब्ध हो जाए तो पैसे की वैल्यू कम हो जाती है और वस्तुओं की वैल्यू बढ़ जाती है। ऐसी कंडीशन को ही मुद्रा स्फीति बोलते हैं। तो आर्थिक विकास का जो आमतौर पर माप किया जाता है वो मुद्रा स्फीति के साथ युग्मित करके जोड़कर मापते हैं। तो याद रखिएगा ऑप्शन दूसरा सही है। ये क्वेश्चन कई बार वैसे भी पेपर में आ चुका है तो सरल भी है, याद रखिएगा। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। कृषि और संबद्ध क्षेत्रों में योजना तैयार करने और समन्वय करने के लिए सर्वोच्च निकाय कौन सा है? कृषि और उससे संबंधित क्षेत्रों में योजना तैयार करना और समन्वय को तैयार करने के लिए सर्वोच्च निकाय कौन सा है? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, राज्य व्यापार निगम, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। सोचिए कौन सा है।
सोचिए। चलिए आपको ऐसा बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। इसकी स्थापना 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को हुई थी। तब इसका नाम था imperial council of agriculture research के नाम से इसकी स्थापना हुई थी। 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को इसकी स्थापना हुई थी और यह भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ही कृषि और संबद्ध क्षेत्रों में योजना तैयार करने और समन्वय करने के लिए सर्वोच्च संस्था भारत में है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र के हिसाब से जो क्वेश्चन आते हैं उसके लिए ये काफ़ी अच्छा है और आपके पेपर के लिए भी बहुत अच्छा है, तो इसको आप याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, पाल वंश के पतन के बाद बंगाल में किस राजवंश ने अपना शासन स्थापित किया? तो ऑप्शन है सेन वंश, गौड़ वंश, इलियास वंश, गणेश वंश। सोचिए। चलिए आपको ऐसे बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, सेन वंश। दरअसल एक चीज आप यहाँ पर याद रखिएगा, दो क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। पाल वंश कहाँ थे? बंगाल में थे। बंगाल में पाल वंश के खत्म होने के बाद बारहवीं शताब्दी के आसपास सामंत सेन ने सेन वंश की स्थापना की। दूसरी बात, सेन वंश वास्तव में कर्नाटक के हैं, लेकिन पाल वंश के पतन होने के बाद बंगाल में सेन वंश स्थापित होता है और सेन वंश वालों ने बंगाल में काफ़ी मंदिर बनवाए थे। जबकि बंगाल में आप जाओगे तो वहाँ पर मुस्लिमों की आबादी सर्वाधिक है, ज़्यादा है, सर्वाधिक नहीं है, ज़्यादा है। तो जो ये बंगाल में पाल वंश के पतन के बाद सेन वंश वालों ने शासन स्थापित किया था बारहवीं शताब्दी के आसपास, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। और सेन वंश का संस्थापक सामंत सेन था, ये भी आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कांग्रेसी समाजवादी दल से संबंधित नहीं है? ध्यान रखिएगा। ऑप्शन है आचार्य नरेंद्र देव, राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश नारायण, सुभाष चंद्र बोस। कह रहा है कौन कांग्रेसी समाजवादी दल के से संबंधित नहीं है। सोचिए, सोच लिए होंगे आप आंसर। हम आपको आंसर बताते हैं, लेकिन उसके पहले ये सोच लीजिए कि कुछ लोग पढ़ते पढ़ते उदास हो जाते हैं या फिर थक जाते हैं, छोड़ देते हैं। तो छोड़ने से कोई सॉल्यूशन नहीं है। और अगर आप किसी दूसरे क्षेत्र में जाएंगे तो आपको फिर से एक नई शुरुआत करनी पड़ेगी। मतलब कि आप इस रास्ते पर आधे ही गए थे, आधा ही रास्ता रह गया था, फिर आपने आधे से छोड़कर वापस आए और एक दूसरा रास्ता फिर से शुरू से शुरू करेंगे, फिर उतनी ही मेहनत करनी पड़ेगी। इसलिए किताबों से दोस्ती कर लो, ये आपको बहुत आगे ले जाएंगे। एक बड़ी पुरानी कहावत है कि खुदकुशी करने का ख्याल ना आएगा, चलो गले किताबों को फिर से लगाया जाए। तो किताबों को आप अपने दिल से गले से लगा लीजिए, ये आपको बहुत आगे ले जाएंगे। चलिए देख लेते हैं इसका आंसर। क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन कांग्रेसी समाजवादी दल से संबंधित नहीं है? तो ये है सुभाष चंद्र बोस, ये इससे संबंधित नहीं है। दरअसल कांग्रेसी समाजवादी दल की स्थापना 1934 में होती है। इसकी स्थापना संस्थापक स्थापना में आचार्य नरेंद्र देव थे, राम मनोहर लोहिया थे, जयप्रकाश नारायण थे, इनके साथ साथ अशोक मेहता थे, मीनू भाई मसानी थे। ये सब इस पार्टी से संबंधित हैं, लेकिन सुभाष चंद्र बोस इस पार्टी से संबंधित नहीं है। इस पार्टी की पहली, इस पार्टी का पहला सम्मेलन 1934 में ही पटना में आयोजित किया जाता है। तो याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। धीरे-धीरे ये जो जनरल विषय है, ये जो जीएस है, तैयार हो जाएगा। आप कई इसके जितने प्रैक्टिस सेट अपलोड हो रहे हैं, धीरे-धीरे एक बार सब देख डालिए, ढेर सारा जीएस आपको यहीं से पेपर में मिल जाएगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे प्राकृतिक सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा भी गया है। किसे प्राकृतिक सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? भूकंप को, ओजोन गैस को, ज्वालामुखी को, नदियों को। सोचिए किसे प्राकृतिक सुरक्षा वाल्व कहा जाता है। चलिए मैं आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन तीसरा सही है, ज्वालामुखी को। ज्वालामुखी को प्राकृतिक सुरक्षा वाल्व कहा जाता है। दरअसल पृथ्वी के अंदर से जो ज्वालामुखी है वो पृथ्वी के अंदर की गर्मी, लावा सब बाहर निकालने का काम ज्वालामुखी का होता है, जिससे विस्फोट होने के मतलब पृथ्वी के अंदर विस्फोट होने की क्षमता घटना कम हो जाती है। तो प्राकृतिक सुरक्षा वाल्व बोले जाते हैं। इनके माध्यम से पृथ्वी के अंदर का लावा बाहर आ जाता है, तो अंदरूनी घटनाएं खत्म हो जाती हैं। अतः ज्वालामुखी को ही बोला जाता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, कई बार पेपर में आ चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, काली एवं तिस्ता नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? काली और तिस्ता नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक विभाग स्थित है? ऑप्शन है पंजाब हिमालय, नेपाल हिमालय, असम हिमालय, कुमायूं हिमालय। एक मिनट, पंजाब हिमालय, नेपाल हिमालय, असम हिमालय, कुमायूं हिमालय। तो कह रहा है काली एवं तिस्ता नदियों के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक भाग स्थित है? सोचिए। चलिए आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन दूसरा सही है, नेपाल हिमालय। दरअसल अगर आप भारत का मैप देखेंगे, एक मिनट, भारत का मैप अगर आप देखेंगे तो अगर भारत का मैप ऐसे बनेगा, एक मिनट, ऐसे, तो ये वाला पार्ट ये देख रहे हैं आप, ये नेपाल है, ये सिक्किम है और ये उत्तराखंड है, ये उत्तराखंड है, इधर से जम्मू कश्मीर अलग होता है, ये वाला पार्ट पंजाब है, ये हिमाचल प्रदेश है। तो काली नदी यहाँ उत्तराखंड के पास से प्रवाहित होती है, नेपाल से उत्तराखंड के बीच से, और जो तीस्ता नदी है सिक्किम के पास से प्रवाहित होती है। तो काली और सिक्किम के बीच में, सॉरी, काली और तीस्ता नदी जो है ये सिक्किम से प्रवाहित होती है। तो काली नदी और तीस्ता नदी के बीच में ये नेपाल वाला ही हिमालय है। दरअसल हिमालय का विस्तार ऐसे है, यहाँ से लेकर यहाँ तक है। तो ये हिमालय जो यहाँ से यहाँ तक फैला हुआ है, इन्हीं के बीच में, इन्हीं के बीच में फैला हुआ है ये नेपाल हिमालय। तो यहाँ पर ऑप्शन दूसरा सही है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। काफ़ी सरल क्वेश्चन है और कई बार <clears throat> पेपर में भी आ चुका है, तो ये आपको पता होना चाहिए। सस्ता क्वेश्चन है, बहुत सरल क्वेश्चन है ये। तो देखते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन है, लोक नृत्य बो-, बोहाग बिहू डॉट डॉट में प्रचलित है, मतलब कहाँ पर प्रचलित है? असम, बिहार, उड़ीसा, झारखंड। सोचिए। चलिए आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है। जो बिहू त्योहार है ये असम में है। असम में ये बिहू त्योहार मनाया जाता है, एक प्रकार का लोक नृत्य है और ये असम के नववर्ष के रूप में मनाया जाता है, पहली बात। और इसे फसल के कटाई के मौके पर इस त्यौहार को मनाते हैं, तो याद रखिएगा। और इसको बैसाख महीने में मनाया जाता है। तो कई फैक्ट यहाँ पर क्लियर है। बैसाख महीने में असम का लोक नृत्य भी है और असम, असम के नववर्ष के रूप में भी इसे मनाया जाता है, फसल कटाई के मौके पे मनाते हैं, तो याद रखिएगा। बिहू असम का लोक नृत्य भी है, याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन देखिए, कक्षा संख्या एन में दर्शाई गई कक्षा में उपस्थित अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या हो सकती है? सोचिए, सिंपल क्वेश्चन है ये भी केमिस्ट्री का। चलिए आपको ऐसे बताते हैं। यहाँ पर जो ज्ञात करने का सूत्र है वो है टू एन स्क्वायर। आप पढ़े होंगे two S two, two P six, two D ten. तो ऐसे ही कह रहा है कि कक्षा संख्या एन में दर्शाए गए कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है, तो इसका जो फार्मूला है वो है टू एन स्क्वायर। केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का अपरूप नहीं है? कौन सा कार्बन का अपरूप नहीं है? ऑप्शन है हीरा, ग्रेफाइट, सी सिक्सटीन मतलब कोबाल्ट सिक्सटी, मीथेन। कह रहा है कौन सा कार्बन का अपरूप नहीं है, सोचिए कौन सा हो सकता है।
चलिए आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन चौथा सही है, मीथेन। मीथेन जो है कार्बन का एक अपरूप नहीं है, यह एक प्राकृतिक गैस है। इसका फार्मूला होता है सी एच फोर। यह ग्रीन हाउस गैस है। और इसके अलावा जो हीरा है ये कार्बन का अपरूप है, ग्रेफाइट कार्बन का अपरूप है और कोबाल्ट सिक्सटी भी कार्बन का अपरूप है। मीथेन जो है कार्बन का अपरूप नहीं है। यह रासायनिक रूप से अल्केन श्रेणी में आता है और यह रंगहीन गंधहीन गैस है। याद रखिएगा, रंगहीन भी है और गंधहीन गैस है। और सड़ी गली वनस्पतियां जहां होती हैं वहां पर ये बड़ी मात्रा में पाई जाती हैं। तो इंपॉर्टेंट है, मीथेन जो है ये जो है कार्बन का अपरूप नहीं है, ध्यान रखिएगा। और प्राकृतिक गैस का मुख्य घटक है ये। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में धन विधेयक की परिभाषा किस अनुच्छेद में दी गई है? भारतीय संविधान में धन विधेयक की परिभाषा किस अनुच्छेद में दी गई है? ऑप्शन है छप्पन, एक सौ दस, दो सौ बावन, दो सौ छप्पन। सोचिए, काफी सरल क्वेश्चन है, कई बार पेपर में आ भी चुका है। चलिए आपको ऐसे बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन दूसरा सही है, अनुच्छेद 110। अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है, याद रखिएगा। दूसरी बात, कोई भी विधेयक धन विधेयक है कि नहीं है ये लोकसभा अध्यक्ष निर्णय करेगा। लोकसभा अध्यक्ष ही बताएगा कोई विधेयक धन विधेयक है कि नहीं। दूसरी बात, यह विधेयक अगर राष्ट्रपति के पास भेज दिया जाए तो राष्ट्रपति इसे वापस नहीं लौटा सकता, राष्ट्रपति को इस पर हस्ताक्षर करना होगा। तो कोई विधेयक धन विधेयक है नहीं, इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष करता है और राष्ट्रपति के पास भेजने पर राष्ट्रपति इसे वापस नहीं लौटा सकता। और धन विधेयक केवल लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जाता है, यह भी याद रखिएगा। धन विधेयक ही है जिसे हम बजट नाम जानते हैं, बजट के नाम से जानते हैं, ये भी याद रखिएगा। और किस अनुच्छेद में है? धन विधेयक ही वित्त विधेयक बनता है तो उसे बजट बोलते हैं। तो ये अनुच्छेद 110 में है, याद रखिएगा। काफी सरल क्वेश्चन है, याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, भारत में युद्ध या बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह के आधार पर किस प्रकार का आपातकाल लागू किया जा सकता है? सोचिए, युद्ध या बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह के आधार पर किस प्रकार का आपातकाल लागू किया जा सकता है? राष्ट्रीय आपातकाल, राजकीय आपातकाल, वित्तीय आपातकाल, राजकीय तथा वित्तीय आपातकाल दोनों। सोचिए कौन सा आपातकाल लागू किया जा सकता है। चलिए आपको ऐसे बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन पहला सही है, राष्ट्रीय आपातकाल। दरअसल भारतीय संविधान के अनु भाग सत्रह, आप भाग भी याद रखा करिए, भाग सत्रह अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 के बीच में आपातकालों का वर्णन किया गया है और इसमें तीन सौ बावन में है राष्ट्रीय आपातकाल, 356 में है राष्ट्रपति शासन और 360 में है वित्तीय आपातकाल। तो ये जो राष्ट्रीय आपातकाल है यही बाह्य आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह के आधार पर लगाया जाता है। तो इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। पहला क्वेश्चन पहला सही है, राष्ट्रपति इसे लागू करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, अचानक किसी गतिविधि के दौरान किस अम्ल के निर्माण के कारण हमारी मांसपेशियों में ऐंठन उत्पन्न हो जाती है? मतलब कह रहा है किस अम्ल की वजह से हमें जो थकावट लगती है। लैक्टिक अम्ल, पायरुविक अम्ल, कार्बोनिक अम्ल, ऑक्सैलिक अम्ल। सोचिए किस अम्ल के की वजह से हमें थकावट महसूस होती है। चलिए आपको ऐसे बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, लैक्टिक अम्ल। हमारे शरीर में काम करने के दौरान हड्डियों और मांसपेशियों के बीच में लैक्टिक अम्ल जमा हो जाता है, इसी की वजह से हमें थकावट महसूस होता है। इसकी खोज 1780 में कार्ल विल्हम, कार्ल विल्हम सीले ने किया था। विल्हम सीले ने किया था, याद रखिएगा नाम भी। 1780 में कार्ल विल्हम सीले ने लैक्टिक अम्ल की खोज की थी। यही हमारी हड्डियों के बीच में जम जाता है, जिसकी वजह से हमें काम करते वक्त थकावट महसूस होता है। तो ऑप्शन ए सही है, याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, यह किसने प्रस्तुत किया कि सभी पौधे एवं जंतु कोशिकाओं से बने हैं तथा कोशिका जीव की मूलभूत इकाई है? यह किसने सिद्ध किया था? पहला ऑप्शन है एम स्लीडन तथा टी स्वान ने, दूसरा वीरसा, तीसरा जे पुरकिंजे और चौथा ऑप्शन है ल्यूवेन हॉक ने। तो कह रहा है किसने यह सिद्ध किया था कि सभी पौधे एवं जीव जंतु कोशिकाओं से बने हैं तथा कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है। सोचिए। चलिए आपको ऐसे बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन पहला सही है, स्वीडन और सान ने अठारह सौ उनतालीस में कोशिका सिद्धांत दिया था और उसी में उन्होंने बताया था कि सभी पौधे और जीव जंतु कोशिकाओं से बने हैं और यह इनकी मूलभूत इकाई है। मतलब कोशिका सिद्धांत स्वीडन और सान ने दिया था, उसी में बात बताई गई थी। तो आप पहला ऑप्शन सही है। आप लूसेंट में देखेंगे सामान्य ज्ञान में तो ये चीज़ सबसे ऊपर ही लिखी हुई है, तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, सरल भी है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक मिनट, अगला क्वेश्चन है, दो किलोग्राम द्रव्यमान वाली किसी बंदूक से 10 ग्राम द्रव्यमान वाली एक गोली 20 मीटर प्रति सेकंड के वेग से चलाई गई। बंदूक के पीछे हटने का वेग मीटर प्रति सेकंड में ज्ञात करें। तो एक चीज़ याद रखिएगा, पहले आप सोच लीजिए, रोक कर वीडियो पॉज करके क्वेश्चन हल करिए, उसके बाद हम आंसर बताते हैं। एक दशमलव दो दशमलव एक दो।
सोचिए। चलिए आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन तीसरा सही है। दरअसल बंदूक जितना बल लगाएगा अपने संवेग के बराबर लगाएगा, तो संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुणे वेग। तो बंदूक का द्रव्यमान है दो केजी, केजी को आप ग्राम में बदलेंगे दो हज़ार ग्राम, और गुणे वेग मान लो वी वेग से पीछे धक्का दे रहा है, तो पीछे गोली कितनी है, गोली है दस ग्राम की, और किस चाल से, बीस के चाल से। तो अगर v का मान निकालेंगे आप तो दस गुणे बीस बटे दो हज़ार भाग देंगे, दो जीरो दो जीरो से कटेगा, दो दो से कटेगा, एक बटा दस आएगा, या फिर आप लिख सकते हो दशमलव एक मीटर प्रति सेकंड। तो यहाँ पर ऑप्शन तीसरा सही है, ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है, किसी वस्तु पर लगाए गए बल तथा बल लगाने के समय का गुणनफल वस्तु के किसमें परिवर्तन के बराबर होता है? त्वरण, आघूर्ण, संवेग, वेग। सोचिए किसमें परिवर्तन के बराबर होता है। चलिए आपको आंसर बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन तीसरा सही है, संवेग। दरअसल संवेग P बराबर होता है द्रव्यमान गुणे वेग। वेग परिवर्तन की दर को ही संवेग कहते हैं, आप ये भी पढ़े होंगे, तो ये यहाँ पर दिया गया है, तो ऑप्शन तीसरा सही है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के भीतर की सबसे ऊपरी सतह जिसे डैश डैश कहा जाता है में गहराई की गड़बड़ के कारण भूस्पंद आते हैं। तो ऑप्शन है क्रोड, कार्नेल, सतह, भूपर्पटी। सोचिए। चलिए आपको ऐसे बताते हैं। यहाँ पर ऑप्शन चौथा सही है। दरअसल पृथ्वी की तीन परतें होती हैं, इसे बोलते हैं मेंटल, इसे बोलते हैं प्रवार, और ये जो सबसे ऊपर होता है इसे भूपर्पटी बोलते हैं। तो यही पूछा है कि पृथ्वी के भीतर के सबसे ऊपरी, तो ये जो सबसे ऊपरी पट, पटल है इसे भूपर्पटी बोलते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन चौथा सही है। परपटी में ही भूकंप आते हैं, तो यहाँ दिया है भूस्पंद मतलब भूकंप आना, तो ये ऑप्शन चौथा सही है, याद रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।